अस्सलाम वालेकुम। सुख दुख का फ़र्क का थोड़ा हिस्सा हमने इससे पहले की वीडियो में पढ़ा था। अब देखेंगे कि आगे क्या होता है। राजा ने इसकी बातों का यकीन नहीं किया। इसने कहा, हम बग़ैर इम्तिहान लिए इस पर यकीन नहीं कर सकते। इन्होंने चरवाहे को जगाया। चरवाहा चौंक कर उठा और अपने सामने राजा को खड़ा देखकर थर थर कांपने लगा। राजा ने कहा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, आज से तुम हमारे मुलाजिम हो। हमें, तुम्हें अपनी रोज़ी के लिए बिल्कुल फ़िक्र ना करना चाहिए, क्योंकि तुम्हारी हर ज़रूरत हम पूरा करेंगे। राजा को, राजा इसको अपने साथ महल में ले आया और उसे अपने दरबार में मुलाजिमत दे दी। इसके रहने के लिए एक बड़े मकान का इंतज़ाम किया और ख़ूब दौलत देकर मालामाल कर दिया। यानी राजा जो है ना, इससे पहले हम पढ़े थे कि राजा जो है ना सैर को निकला था तो देखा था कि एक चरवाहा वहाँ पर नोकीले पत्थरों पर सो रहा है और इतनी बेखबर नींद सो रहा है कि उसके सर को पानी छू कर जा रहा, तब भी उसको नींद जो है ना होशियार उसकी नहीं हो रही। तो उन्हें दरियाफ़्त किया अपने वज़ीर से कि क्या ये आदमी मर गया? तो वज़ीर बोला कि नहीं बादशाह सलामत, ये मरा नहीं बल्कि सो रहा है। तो राजा को यकीन नहीं आया ये बात पे कि कोई आदमी इतनी बेखबर नींद कैसे सो सकता है कि नोकीले पत्थर हैं और पानी जो है ना उसके सर को छू कर बह रहा, तब भी वो नींद से नहीं जाग रहा, आखिर क्या वजह है? तो बादशाह क्या करा, उसको जगाया। तो जगाया तो फ़ौरन उन्हें डर गया बादशाह को देख कर अपने सामने कि आखिर ये क्या हो रहा है। तो बादशाह बोले कि तुम के जो है ना डरने की ज़रूरत नहीं है, तुम बेफ़िक्र रहो, तुम जो है ना मेरे साथ मेरे महल में चलो और मेरे महल में मैं तुमको मुलाजिमत दे दूँगा और वहाँ पर ही तुम्हारा जो है ना रहने का, खाने पीने का और कमाने का इंतज़ाम कर दिया जाएगा। और ख़ूब माल व दौलत देकर उसको क्या करा, माला माल कर दिया चरवाहे को। इसी दिन से चरवाहा एक बड़ा आदमी हो गया। वो बड़े ठाट बाट से रहने लगा। अब चरवाहा जो है ना बादशाह के साथ चला गया था उसके महल को, तो बड़ा आदमी बन गया, बहुत सारी दौलत आ गई, बड़ा सा घर मिल गया, उसको नौकरी भी मिल गई, किसी चीज़ की उसको फ़िक्र नहीं थी, बल्कि वो अपनी ज़िंदगी कैसा गुजार रहा था, ठाट बाट यानी शान और शौकत से गुजार रहा था। कई कई नौकर इसके काम, इसके यहाँ काम करते और वो बड़े ऐश की ज़िंदगी गुजारने लगा। इसी तरह एक साल गुजर गया, यानी एक साल तक वो बादशाह सलामत के पास ही रहा। बड़े से घर में उसके सामने जो है ना नौकर चाकर भी थे, उसको एक अच्छा नौकरी भी मिल गई थी और खाने पीने का अच्छा इंतज़ाम भी हो गया था। वो जो मशक्क़त की ज़िंदगी वो जी रहा था, वो ज़िंदगी से उसको छुटकारा मिल गया और आरामदा ज़िंदगी उसको मिल गई और आरामदा ज़िंदगी का एक साल भी गुजर गया।
बरसात ही के दिन थे। एक दिन राजा ने चरवाहे को किसी काम से दूसरे गाँव भेजना चाहा। अब जो है ना बरसात का दिन आ गया, एक साल का वक्फा हो गया और एक जो है ना चरवाहे को क्या करा बादशाह, किसी काम से दूसरे गाँव को जाने का हुक्म दिया। ये गाँव इसी टेले की तरफ़ था, यानी जिस टेले की तरफ़ से बादशाह ने उस चरवाहे को उठा कर लाया था, उसी टेले की तरफ़ वो काम के लिए वज़ीर उसको चरवाहे को भिजाना चाह रहा था। जहाँ से चरवाहा जहाँ से चरवाहे को राजा लाया था। एक घंटे बाद राजा के आदमियों ने आकर उसे खबर दी कि चरवाहा जाने के लिए तैयार नहीं और आप इसे माफ़ी, आपसे माफ़ी चाहता है। अब उन लोग आके बोले कि बादशाह सलामत, आपने चरवाहे को कहा था कि आप जो काम के लिए भेजना चाह रहे थे, वो काम के लिए वो नहीं जाना चाह रहा और आपसे माफ़ी चाह रहा कि वो नहीं जा सकता वो काम के लिए। तो बादशाह को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया। राजा को बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, पता लगाओ कि क्या बात है, इसे मेरा हुक्म ना मानने की हिम्मत कैसे हुई? अब बादशाह बोल रहा कि पता लगाओ क्या बात है कि मैं उसको इतना बड़ा घर दे दिया, नौकरी दे दिया, नौकर चाकर है उसके पास, मेरा हुक्म फिर भी वो नहीं मान रहा, आखिर क्या बात है, उसका पता लगाओ बोल के बादशाह जो है ना आदमियों को उसके पास भेजा। राजा के आदमियों ने इसका पता लगा लिया और कहा, महाराज, ये दरबारी गर्म कपड़े पहनकर वहाँ से जाने के लिए तैयार हुआ था, लेकिन जैसे ही बाहर निकला उसे ठंडी हवा लगी, छींकें आने लगी और खूब सर्दी का असर हो गया। अब इससे उठा भी नहीं जाता, इसलिए इसने बड़े अदब से माफ़ी मांगी है। लोग जो है ना पता लगा कर आए, वज़ीर जो है ना उसके, कि क्यों नहीं जाना चाह रहा उन्हें, बादशाह सलामत के हुक्म को क्यों नहीं मानना चाह रहा। तो आके बोले कि बादशाह सलामत वो आपकी हुक्म के ख़िलाफ़ वर्जी नहीं कर रहा, बल्कि वो आपके हुक्म को बजा लाने के लिए, हुक्म को पूरा करने के लिए जाना चाह रहा था, गर्म कपड़े भी पहन लिए थे। अचानक वो जैसे ही ठंडी हवा में निकला बाहर जाने के लिए तो उसे सर्दी हो गई, छींकें आने लगी और सर्दी का उसको जो है ना असर हो गया। इसलिए इसने आपसे बड़े अदब के साथ माफ़ी मांगी है कि वो बाहर नहीं जा सकता। राजा ने फ़ौरन अपने राजवैद को इसके इलाज के लिए भेजा और वज़ीर को बुलाया कर बुला कर कहा, आज मैं फिर एक मर्तबा तुम्हारी बात का ख़ायल हुआ। तुम जैसे वज़ीर पर मुझे फ़ख्र है। तुमने सच कहा था कि इंसान जिस हालत में रहता है वो इसका आदी हो जाता है। अब जो है ना बादशाह सलामत को वो वज़ीर जो पहले बोला था कि बादशाह सलामत इंसान जिस हालत में रहता उसका आदी हो जाता, पहले चरवाहे को कैसी कैसी आदत थी, वो मिट्टी पर भी सो जाता था, पानी भी उसको लगा तब भी उसकी नींद नहीं होशियार होती थी। लेकिन आज जो है ना पानी तो दूर की बात, वो जो है ना ठंडी हवा में भी नहीं निकल सक रहा। क्यों? क्योंकि एक साल से वो आरामदा ज़िंदगी गुजार रहा बादशाह के पास। अब उसको कैसी आदत हो गई आरामदा ज़िंदगी की, बड़े महल में रहने की, नौकर चाकर की उसको आदत हो गई। अब वो जो है ना सर्दी में, सर्दी का मुकाबला भी करने की उसके पास हिम्मत नहीं रही। तो बादशाह जो है ना अपने वो वज़ीर को बुलाया और उसको जो है ना बताया कि मैं तुम्हारी बात का ख़ायल हो गया कि इंसान जिस हालत में रहता है उस हालत का वो आदी हो जाता है।